Hello दोस्तों, khempur repair YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि हम आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे रिपेयरिंग के वीडियो लाते रहते हैं, तो फिलहाल आज मैं आपके लिए लाया हूं, आप देख सकते हैं कितने बेहतरीन वाले बोर्ड। और आप अगर इनका नंबर जानते हैं तो मुझे कमेंट बताएं कि इस बोर्ड का क्या नंबर है। ये देखने में अलग हैं लेकिन दोनों ही बोर्ड आप देख सकते हैं कि एक ही नंबर की आईसी के हैं, ठीक है। बस ये है कि इनका साइज़ अलग अलग है। ये वाला जो है ये डी टी एच में यूज़ होता है, डी टी एच वगैरह में जो आजकल मिल रहे हैं, तो ये छोटे वाले बोर्ड।
और ये वाला amplifier में यूज़ होता है जो कि बासठ तिरासी के amplifier आते हैं, सिंगल चैनल में और डबल चैनल में दोनों में आते हैं। काफ़ी बढ़िया उनकी साउंड होती है, तो ये amplifier में और ये डी टी एच में इस्तेमाल किया जाता है।
आज हम बात करेंगे इस आईसी के बारे में जो इसमें ऑडियो के लिए लगाई गई है। देखिए आप इसका नंबर देख सकते हैं, आप इसका नंबर देख सकते हैं, इसका नंबर है सिक्स टू एट थ्री यानी कि बासठ तिरासी। तो आज हम इस बासठ तिरासी आईसी के बारे में ही बात करने वाले हैं। अगर आप भी म्यूज़िक का शौक़ रखते हैं तो आपने कभी ना कभी बासठ तिरासी के amplifier का यूज़ ज़रूर किया होगा। आज हम बात करेंगे इस आईसी के बारे में। और ये आईसी जो है दोस्तों, ये सिंगल आईसी डबल चैनल में है। आप चाहें तो इससे सिंगल स्पीकर भी चला सकते हैं, डबल स्पीकर भी चला सकते हैं। आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि अगर आपके डी टी एच की ऑडियो आईसी, अगर आपके डी टी एच में यही आईसी लगी है, यानी कि यही बोर्ड लगा है six two eight three number का, और अगर इसकी आईसी ख़राब हो जाती है आपके डी टी एच में, एम amplifier में या फिर आपके किसी और ऑडियो बोर्ड में, तो आपको ये मार्केट में कितने रुपए की मिलेगी। क्योंकि देखो, अगर हम मिस्त्री मैकेनिक की बात करें तो वैसे तो मैं भी रिपेयर ही करता हूँ, मेरी भी शॉप है, लेकिन मैं इतने ज़्यादा पैसे चार्ज नहीं करता हूँ। मैंने आपको समय समय पर कई बार बताया भी है। और आज अगर हम इसके प्राइस की बात करें कि मार्केट में ये आपको कितने रुपए की मिलेगी, तो मार्केट में आपको इसके प्राइस जानकर आप चौंक जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सस्ती आईसी मिलती है। मैं आपको आईसी दिखा देता हूँ, देखिए देख सकते हैं आप, ठीक है, और इस साइड से भी देख सकते हैं, ठीक है, शायद आप देख सकते हैं इसको, इसका नंबर जो है वो अब अब आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। तो अगर हम इसके प्राइस की बात करें दोस्तों, तो ये आपको मार्केट में जो इलेक्ट्रॉनिक शॉप है उस पर आसानी से मिल जाती है और इसका प्राइस जो रहता है वो रहता है लगभग तेरह रुपये। हम मेरे यहाँ की जो शॉप्स हैं जहाँ से मैं लाता हूँ सामान, वहाँ पर ये तेरह रुपये की एक आईसी मिलती है। अब कुछ जगहों पर ये ज़्यादा की मिलती है, जैसे कि पंद्रह की भी मिलती है, सोलह की भी मिलती है। तो वैसे सोलह से तो ऊपर नहीं मिलती है, लेकिन आप मुझे ज़रूर बताएं कि आपके यहाँ की जो इलेक्ट्रॉनिक मार्केट है वहाँ पर इसका प्राइस क्या है। लेकिन अगर यही आईसी आप किसी मैकेनिक से लगवाते हैं तो वो आपसे इसके साठ, सत्तर, अस्सी, सौ रुपये तक चार्ज कर लेते हैं। तो बस मैं आज आपको यही बताने आया था कि अगर आप इस आईसी को खुद लगाएंगे तो ये थोड़ी सस्ती पड़ेगी, और अगर आप कहेंगे तो मैं इस आईसी को लगाने का सही तरीका आपको बताऊंगा, बहुत ही डिटेल में बताऊंगा, जिससे कि आप इस आईसी को अपने ऑडियो बोर्ड में खुद ही लगा सकें।